हलो गाइस गुर्माउनिंग वेलकम टो यूट्यूब चैनल यंगर एज आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे डीनेस बैंक के बारे में आज सेकंड जुलाई 2022 को इसका ऑउनलाइन एक्जमेशन था असिस्टेंट मेनेजर पोश्ट के लिए तो इसका एक्जाम जो है मै चोटे बड़ी अपडेट आती एक्जाम से रिल्टेट तो सबसे पहले वहाँ पर अपडेट करता हो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरू से जॉइन करिएगा सो बात करते हैं डीनेस बैंक के बारे में मेरा एक पीम का शिप्र मेरा एक्जामेशन था उसके लिए मैं इल्ट सबस्सक्रिद्ट जलदी निकलना पड़ता है साथ बजे में निकल गया था ठीक है तो निकला तो क्या हुए कि जो टुटिल्ड से करे —owing to पंचर कैसे आयुआ थैन जो सबसे पहले बात करतें जिये के बारे में तो जो किरंट आया था इस एक्जैमेशन में जो जी के आये उपार वह वह बहुत कमाया हूओ था current affair maximum जो है static awareness आया हुआ था static ठीक जिसमें बैंकिंग अगरनेस static awareness आया हुआ था जो current affair के अगर में बात करो तो January February और December March के question थे कुछ बाकी पूरा का पूरा static था मैं कुछ static question आपको बता देता हूं जैसे कि credit rating agency इनको कोन regulate करता है insurance act कब का है उसके बाद इंडिया की reinsurance company कोन सी है इंडिया की री insurance company कोन सी है उसके बाद Marine National Park माराइन नेशनल पार्क कहा है World Water Day ठीक है World Water Day कब मनाते हैं उसके बाद question आया हुआ था पी पीएफ इसमें जो है maximum limit कितनी है पीपी एफ इसमें maximum limit कितनी है CRR के बारे में पुछा गया था question में CRR की definition दिया था समझ न था कि यह CRR है इसलिए उस पर टिक करना था उसके बाद SLR का value पुछा था कि अभी कितना परसेंट है SLR पाकी बुक के question आये हुए थे स्पोर्ट के question आये हुए थे 2025 में ICC World Cup या ICC T20 मेंस World Cup ऐसा कुछ था वह कहां होने वाला है ठीक है उसके रिगार्डिंग था फिर जंधन योजना के जो नीरत चोपरा है नीरत चोपरा इनको 2020-21 में किस बैंक ने चूस किया था साइबर अवरने से ऐसा कुछ था ठीक है उसके लिए तो पूरा ने question भी पूछे गए थे 2020 के भी question पूछे गए थे कुछ बुक के question थे तो अगर मैं बोलू पूरा का पूरा स्टैटिक बेस था current affair ज्यादा कुछ नहीं था चार से पांच कोशन होगे current affair के बार बागी पूरा का पूरा स्टैटिक था तो जीए में मेरे attempt हुए है 50 out of 50 इसमें 50% मेरी जो है accuracy है ठीक है 50% मेरी बात करते है रिजनिंग के बारे में तो रिजनिंग में 50 out of 50 बने बनाया और 15 मिनिट पहले ही मेरा पेपर हो गया ठीक है 15 मिनिट पहले मैं देख रहा था इदर दर लोग बनाई रहे थे उस समय एक लड़की जो है बॉक्स वाला पजल कर रही थी जो की बहुत ही गलत मेथ सब्सक्राइब कर रही थी उसकी एपरोच सही नहीं थी पांच पॉसिबिलिटी ली थी उसने उस बॉक्स वाले पदल के लिए ओके और जो साइड वाला लड़का था वो जो है एक ही पॉसिबिलिटी में पेंसे कट करके सौल कर रहा था और खुदी कन्फ्यूस हो गया था एक लीनियर वाला था एक डे वाला था एक बॉक्स वाला था ठीक है सब में इसमें एट इसमें भी एट ठीक है इसमें भी एट बॉक्स थे सो बहुत ही इजी थे सिंगल वेरियेबल इसको आसानी से आप कर सकते थे ठीक है उसके बाद बात की जाए रिजने में और क्या आय भी थे लोंगे जबंपांच कोशिन आये हुए थे उसके बाद डारेक्शन कर सर्फ नहीं होते आलफा निवेरिक सिरीज उसके वेथे फीर एक अलफा नियुमेरी कोड़ेड वाला क्वेशन आया हुआ था कंडिशन के हिसाब से इस क्वेशन का कोड हमको निकालना था ठीक है यह था उसके बाद संख्याथि उसको उसको आगями लिएर्ध तहूं परेन तो लास्ट में क्या रहा था करेंद नंबर और इंक्रीजिंग आरडर में अल्फावैट इस तरीचे था बहुत ही आसानीस आप कर सकते थेसनिंग अपर ओवरॉल काफी अधिता ग्यरेशन भी की का मैंने पेपर दिया था उससे भी मुझे यह देगा सेम उसी लेवल की मुझे फिलिंग आ रहे थी इस पेपर के लिए उसके बात करते हैं इंगलीज के बारे में इंगलीज भी काफी इजी आया हुआ था इसमें जो है फ्रेज रिप्लेश्मेंट के कोश्चन आये हुए उसके बाद close test question आये हुए थे और RC आया हुए था error के question आये और क्या आया था miss spell वाला question था miss spelling वाला question ठीक है और एक पैरा जंबल भी आया हुए था तो यह सारे का सारे question आया हुए थे 40 question आया हुए थे मैस का पैपर काई से आहा हुआ था मैस की पीपर में चार डियाय हुए थे ठ्डिक है चार डियाय वह थे इसमें पहला दी ठाब बृक वाला बार ग्राफ था Umm और इसको बस योड़ना सोल गर्ना था उसका दूसरा आया था परसंत सcut क्यॐ Grund और तिसरा जो आया हुआ था व्यूरेयर के ओपर आया हुआ था और चौथा यक्रीलाट आया हुआ थे अर्थमेटिक भी आया हुआ था जो नंबर सीरिस का एक क्वेशन है मुझे उसका लॉजिक उससा में समझ नहीं है लेकिन जब मैं पीपर देखे हैं तब मुझे इसका लॉजिक समझ में इस प्रकार से अगर मैं देखू तो मेरे पूरे अटेम जो है जीके में 50 रिजनिंग में 50 इंग्लीश में 40 और मैस में 141 181 अटेम है मेरे इस एक्जाम में बाकी जीके में आपको बता है जीके में मेरा 50 परसन एक उरूसी है तो देखते क्या आता है अगर इंटर्व्यू का कॉल आएगा तो जाएंगे इंटर्व्यू देने मॉंबई और फिर इसका रिव्यू में आपको बतना हुआ कि इंट सब्सक्राइब काफी किया हूँ बट देखते अब क्या होता है तो बाकि मेरा एक गलत हुआ है उसको मैने गलत ही कर दिया उसका एंसर हो रहा था 158 पर दिए है तो वह मेरा कोशन गलत हुआ है आपकी देखते हैं रिजल्ट क्या होता है मैं आपके साथ सेर करूंगा ठीक है एक मज़े के बात बताता हूं हमारा जो सेंटर था उसमें सीटी यूनियान वैंक अर्टीनेंट का सथी में एके रो में रो में city union bank वाले और इधर वाले रो में हम dns वाले थे एक ही कमरे में दोनों examination होए थे तो city union bank वाली भी थे और dns वाली भी थे और फेंड तो यही था पूरा का पूरा detail review I hope आपको सारे चीजे समझ में ही होगी अगर वीडियो पसंद आए तो like करना आप दोस्तों के साथ शेयर करना और कुछ कमेंड होंगा तो कर दोना फेंड तब तक के लिए पंधियान रखना गुद बाए